Zrumbesh.
ये Radio Zrumbesh Urdu की आवाज़ है। आज 18 अक्टूबर इतवार का दिन और साल 2020 है और आपकी मेज़बान हुमेरा Baloch आपकी खिदमत में हाजिर है। वालिद के कत्ल के बाद मुझे धमकियां दी जा रही हैं। तैयबा Baloch के प्रेस कॉन्फ्रेंस। केच में पाकिस्तानी फोर्सेस और एफ डब्ल्यू ओ पर हमले किए बी एल टी। बोलान के इलाके कोल्हापुर से तीन अफराद पाकिस्तानी फ़ौज के हाथों अगवा। क्वेटा में यंग डॉक्टरों का सहूलियत की कमी के खिलाफ एहतजाज। न्यूजीलैंड में आम इंतखाबात लेबर पार्टी की बरतरी हासिल। Pakistan में गैर मुल्की सरमायाकारी में इक्यावन फ़ीसद कमी वाक़ हुई है। स्टेट बैंक। आइए न्यूज़ बुलेटिन में शामिल Balochistan से मुतल्लिक खबरें सारिन Baloch से सुनते हैं।
इंसानी हकूक़ के कारकुन तैयबा Baloch का कहना है कि वालिद की कत्ल के बाद भी रियासती अनासर की तरफ से उन्हें धमकी दी जा रही है। उनका कहना था कि अगर मुझे या मेरे ख़ानदान के किसी फ़र्द को जानी या माली नुकसान पहुंचा तो ज़िम्मेदार रियासत Pakistan होगी। ये बातें तैयबा Baloch ने अपनी बहनों और इंसानी हकूक़ के रहनुमा गनी परवाज़ के साथ तुरबत में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से गुफ्तगू करते हुए की। उन्होंने अपने सरगर्मियों के पस मंज़र में बताया कि मैं साल 2018 से इंसानी हकूक़ के कारकुन की हैसियत से काम कर रही हूँ। आप सब बखूबी वाकिफ़ हैं कि Balochistan एक इंसानी अलमिया से दो चार है। ये इंसानी अलमिया कुदरती या हादसाती नहीं, बल्कि Baloch कौम रियासत के हाथों नस्ल कुशी से दो चार है। इस नस्ल कुशी से कोई तबका महफूज नहीं, सियासी आवाज़ ख़त्म किए जा चुके हैं। जो लोग जद्दोजहद से वाबस्ता है, उनके ख़ानदान इज्तिमाई सज़ा का निशाना बन रहे हैं। तैयबा Baloch का कहना था कि रियासत ने मेरे वालिद के कत्ल के बाद भी मेरे ख़ानदान को नहीं बख्शा। वालिद के कत्ल के बाद चाचा के घर पर फायरिंग करवाई। ये फायरिंग रियासत ने अपने आलाकार डेथ स्क्वाड्स के ज़रिए करवाई। ये वही लोग हैं जो रोज़ फ़ौज की धमकियाँ मेरे बाबा को पहुँचाते हैं। उन्होंने कहा कि मेरे वालिद की कत्ल के बाद रियासत की धमकी और बरबरीत में कमी नहीं आई है। मेरी आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद आप लोगों, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस और आलमी इदारों से अपील करना है कि आप रियासत को आलमी कवानीन की पाबंद बनाएं कि Pakistan पुरअमन सियासी और इंसानी हकूक़ के कारकुनों की आवाज़ को सुने और लापता लोगों को बाज़याब करे। तैयबा Baloch ने वाज़ेह किया कि मुझे या मेरे ख़ानदान के किसी भी फ़र्द को जानी या माली नुकसान पहुंचा तो उसकी ज़िम्मेदार रियासत Pakistan है।
तैयबा Baloch की प्रेस कॉन्फ्रेंस आप हमारी website Zrumbesh डॉट कॉम पर पढ़ और YouTube channel पर सुन सकते हैं। काबिज़ पाकिस्तानी फोर्सेस ने कोलपुर से तीन अफराद को हिरासत में लेकर नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया है। Radio Zrumbesh को मिलने वाली इत्तलात के मुताबिक तीनों अफराद सौदागर हबीब खान और तारिक क्वेटा की तरफ सफ़र कर रहे थे कि काबिज़ पाकिस्तानी फ़ौज ने हिरासत में लेकर लापता किया। तीनों अफराद का ताल्लुक बलोचों के मरी कबीले से है, जिन्होंने कुछ अरसा पहले काबिज़ पाकिस्तानी फ़ौज के सामने हथियार डाले थे। Baloch लिबरेशन टाइगर्स के तर्जुमान मीरान Baloch ने कहा है, बी एल टी के सरमचारों ने जुमे के रोज़ Balochistan के इलाके केच तुम्प में ईरानी सरहद से मुत्तसिल अब्दोई के मकाम पर रोड की तामीर में मसरूफ़ एफ डब्ल्यू ओ और पाकिस्तानी फ़ौज के अहलकारों पर मुश्तमिल काफ़िले पर घात लगाकर रॉकेटों और ख़ुदकार हथियारों से हमला किया, जिसके नतीजे में एफ डब्ल्यू ओ के चार मुलाजमीन और फोर्सेस के तीन अहलकार हलाक और मुतअद्दिद ज़ख्मी हो गए, जिसकी ज़िम्मेदारी बी एल टी कबूल करती है। बी ज़ेड यू के Baloch तलबा का लॉन्ग मार्च जारी है, जो आठवें दिन पंजाब के ज़िले कसूर के शहर हबीबाबाद पहुँच गया है। इस दौरान ओकाड़ा और हबीबाबाद के दरमियान कई मकामात पर National Students Federation, Democratic Students Federation और National पार्टी ने Baloch तलबा लॉन्ग मार्च का पुरजोश इस्तकबाल किया और उनकी भरपूर मेहमान नवाजी की। तलबा के इस्तकबालिया मुजाहरे में आने वालों का कहना था कि तलबा लॉन्ग मार्च ने हुकूमत के मुंह पर ज़ोरदार तमांचा मारा है। तलबा ने मुख्तलिफ मकामात पर अपने मुतालबात के हक़ में शदीद नारेबाजी की। लॉन्ग मार्च बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी के मुस्तकिल तौर पर बीस Baloch तालिब इल्म मुल्तान ता इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च कर रहे हैं। तालिब इल्म बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी में Baloch तलबा के लिए मुख्तस कोटा में इजाफ़ा और स्कॉलरशिप की बहाली चाहते हैं। National पार्टी के मरकज़ी सदर डॉक्टर अब्दुल मालिक Baloch ने कहा है कि अवाम की मैंडेट पर डाका डालकर सिलेक्टेड हुक्मरानों को कामयाब बनाया गया। अवाम के वोट के तक़द्दुस को बरकरार रखने के लिए Pakistan डेमोक्रेटिक Movement की क़यादत सड़कों पर निकल चुके हैं। अब सिलेक्टेड हुक्मरानों के दिन ख़त्म होने को है। महंगाई, बेरोज़गारी मौजूदा हुकूमत के अवाम के लिए तोहफ़े हैं। जब तक मुल्क में अवाम की हुक्मरानी नहीं होगी, पार्लियामेंट और वोट का तक़द्दुस बहाल नहीं होगा। हकीकी तब्दीली मुमकिन नहीं है। उन्होंने अवाम से अपील की कि Pakistan डेमोक्रेटिक Movement के कराची जिन्ना बाग में होने वाले अज़ीम शान जलसे आम में अपनी भरपूर शिरकत को यकीनी बनाएं। क्वेटा में अस्पतालों में सहूलियात की कमी के ख़िलाफ़ यंग डॉक्टरों ने एहतजाजी रैली निकाली, जो क्वेटा प्रेस क्लब के सामने जलसे की शक्ल इख्तियार की।
इस मौके पर यंग डॉक्टर एसोसिएशन के सदर डॉक्टर यासिर खान खोस्ती ने कहा कि हुकूमत सरकारी अस्पतालों में सेहत की तमाम सहूलियात फराहम करे, वरना वाई डी ए अस्पतालों से बाइकाट का रास्ता भी इख्तियार करने से गुरेज नहीं करेगी। दौरान ख़िताब डॉक्टर यासिर खोस्ती का कहना था कि आज Balochistan के सरकारी अस्पतालों में सिरिंज तक मुयस्सर नहीं है। हमारे तमाम मुतालबात अस्पतालों को बेहतर बनाने के लिए हैं। Balochistan में कोरोना वायरस ने तमाम सरकारी अस्पतालों के पोल खोल दिए हैं। उनका कहना था कि जब तक Balochistan के अस्पतालों में बुनियादी सहूलियात नहीं दी जाती, एहतजाज का सिलसिला जारी रहेगा। हमारा मुतालबा है कि तमाम सरकारी अस्पतालों में अद्वियात दी जाएँ। सरकारी अस्पतालों में टेस्ट तक नहीं होते, तमाम मशीनें ख़राब हैं। हम एहतजाज करके हुकूमत को मजबूर करेंगे कि वो सरकारी अस्पतालों को जदीद सहूलियात से आरास्ता करे। क्वेटा और पशीन में दो बच्चों में पोलियो वायरस की तस्दीक हो गई है। महकमा सेहत Balochistan के मुताबिक क्वेटा के इलाके चिल्तन टाउन में चार साल के बच्चे में, जबकि पशीन की तहसील बरशोर में पंद्रह माह के बच्चे में तस्दीक हुई है। इससे कबल Balochistan के इलाके क्वेटा, योब, किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला, जाफराबाद, सेहतपुर, नसीराबाद और सिब्बी से पोलियो के केसेस रिपोर्ट हुए थे। वाज़ेह रहे Balochistan में रवां साल पोलियो केसेस की तादाद तेईस हो गई है। खुजदार से क्वेटा जाने वाली एक वैगन अंजीरा के मकाम पर क्रॉसिंग के दौरान हादसे का शिकार हो गई है, जिसके नतीजे में वैगन में सवार दो अफराद हलाक और तीन शदीद ज़ख्मी हुए हैं। दूसरी तरफ क्वेटा से चमन जाने वाली एक वैगन यारो के करीब मुखालिफ सिमत से आने वाली कार से टकरा गई है, जिसके बायस तीन अफराद हलाक जबकि सात अफराद ज़ख्मी हुए हैं।
अब इलाके और आलमी खबरें पेश करेंगे खलील वाडिल्ला।
Pakistan में खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पेशावर से मुल्हिका कबायली ज़िला खैबर में नामालूम अफराद ने अफगानिस्तान से गैर मुल्की अफवाज का सामान ले जाने वाले ट्रकों पर हमला किया है। ज़िला खैबर के इलाके बाड़ा में नेटो के वापस जाने वाले दो ट्रालर्स पर लोड चार जीपों को राकटों से निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में चारों जीपें मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। हुक्काम का कहना है कि हमले में निशाना ट्रालर्स पर मौजूद नेटो की गाड़ियां थीं। Pakistan के सदर मकाम इस्लामाबाद के डी चौक पर लेडी हेल्थ वर्कर्स का अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए धरना जारी है, जिन्होंने पार्लियामेंट हाउस तक जाने का ऐलान किया है। दूसरी तरफ ज़िलाई इंतज़ामिया ने धरने के शुरका को पार्लियामेंट हाउस जाने से रोकने के लिए चारों अतराफ में कंटेनर्स लगा दिए, जबकि पुलिस की भारी नफरी भी तैनात कर दी गई है।
जबकि लेडी हेल्थ वर्कर्स का कहना है कि मुतालबात की मंजूरी तक पीछे नहीं हटेंगी। इस हवाले से सदर लेडी हेल्थ वर्कर्स रुखसाना अनवर का कहना था कि चाहते हैं कि जल्द हुकूमत के साथ मुज़ाकरात तय पा जाएँ। Pakistan के वज़ीर आज़म इमरान खान ने जुमे को पंजाब के शहर गुजरांवाला में होने वाले हुकूमत मुखालिफ अपोजिशन इत्तेहाद के जलसे को सर्कस करार देते हुए हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमाओं पर शदीद तनकीद की और कहा कि अब अपोजिशन को एक मुख्तलिफ़ किस्म का इमरान खान देखने को मिलेगा। चोरों और डाकुओं को कोई प्रोटेक्शन आर्डर नहीं दिया जाएगा। इमरान खान का कहना था कि नवाज़ शरीफ खुद मुल्क से बाहर भाग गए और वहाँ से army chief general Qamar Javed Bajwa और D G I S I lieutenant general Faiz Hameed के खिलाफ बातें कर रहे हैं। स्टेट बैंक ऑफ Pakistan ने कहा है कि सितंबर के दौरान Pakistan में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी सालाना बुनियादों पर पचास आशारिया सात फ़ीसद कम होकर गुज़िश्ता साल के अड़तीस करोड़ पैंतीस लाख डॉलर से अठारह करोड़ नब्बे लाख डॉलर तक आ गई है। स्टेट बैंक के आदाद शुमार के मुताबिक मजमूई तौर पर रवां माली साल के पहले सहमाही में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी चौबीस फ़ीसद की कमी वाक़ हुई है, जबकि इसके मुकाबले में माली साल इक्कीस के पहले दो माह में चालीस फ़ीसद इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। एशिया इंटरनेट कोलिशन ने Pakistan के वज़ीर आज़म इमरान खान के नाम एक ख़त लिखा है, जिसमें हुकूमत की तरफ से ऑनलाइन मवाद की रोकथाम के लिए नए क़वायद पर ख़दशात का इज़हार किया गया है। छः अक्टूबर को लिखे जाने वाले ख़त में इस बात पर अफसोस किया गया है कि किसी भी कंपनी से नए क़वायद के मुसव्वदे पर मुशावरत नहीं की गई। हालांकि हुकूमत की जानिब से फरवरी में वादा किया गया था कि इस तरह के कानून साज़ी के लिए सिविल सोसाइटी या टेक्नोलॉजी कंपनियों के मुतल्लिका शोबों से बड़े पैमाने पर मुशावरत की जाएगी। भारतीय हुकूमत ने एक बयान में कहा है कि उन्होंने Pakistan को मुज़ाकरात शुरू करने के लिए कोई पैगाम नहीं भेजा है। भारत की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान अनुराग श्रीवास्तव ने यह बयान Pakistan के कौमी सलामती के मुशीर मुईद यूसुफ के इस बयान से मुतल्लिक एक सवाल के जवाब में दिया, जिसमें उन्होंने कहा था कि इंडिया ने Pakistan के साथ मुज़ाकरात की ख्वाहिश का इज़हार किया है। अनुराग श्रीवास्तव ने कहा कि मैं ये वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि हमारी जानिब से ऐसा कोई पैगाम नहीं भेजा गया है। ईरान से बाहर जलावतनी की ज़िंदगी गुजारने वाले एक अपोजिशन ग्रुप ने दावा किया है कि उसने तेहरान के नज़दीक एक खुफिया अस्करी ठिकाने का पता चलाया है, जहां जौहरी प्रोग्राम को तरक्की देने से मुतल्लिक तजर्बात का मरकज़ मौजूद हो सकता है।
ईरानी कौमी मज़ाहमती कौंसल ने इस बात का इंकशाफ जुमे की शाम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया जो वाशिंगटन से इंटरनेट के ज़रिए नशर की गई। कौंसल के मुताबिक ईरान निज़ाम के जौहरी प्रोग्राम को हथियारों की सूरत देने का सिलसिला जारी रखने के लिए एक नया मरकज़ तामीर किया गया है। ईरान में कोरोना वायरस से हलाकतों की तादाद तीस हज़ार से ज़्यादा हो गई है। ईरान की वज़ारत सेहत की तर्जमान सीमा सादात लारी ने हफ्ते के रोज़ एक बयान में बताया कि मुल्क में अब तक कोरोना वायरस के तस्दीक शुदा केसों की तादाद पाँच लाख छब्बीस हज़ार से ज़ायद हो गई है, जिसमें तीस हज़ार एक सौ तेईस मरीज़ हलाक हो चुके हैं। वाज़ेह रहे, ईरान मशरिक़ वुस्ता का पहला मुल्क है जहां चीन के बाद फरवरी में सबसे पहले कोरोना वायरस फैला था। आज़रबाईजान के दूसरे बड़े शहर गंजा पर आर्मेनिया के मिसाइल हमले में तेरह अफराद हलाक और पचास ज़ख्मी हो गए हैं। इस हवाले से आज़रबाईजान के प्रोसिक्यूटर जनरल का कहना था कि आर्मेनिया ने दूसरे बड़े शहर गंजा पर मिसाइल हमले में रिहायशी घरों को निशाना बनाया गया, जिसमें बीस से ज़ायद घर तबाह हुए हैं। दूसरी तरफ काराबाख के वज़ारत दिफा ने ऐलान किया है कि लड़ाई में आर्मेनिया के मज़ीद उनतीस फ़ौजी हलाक हो गए हैं। दूसरी तरफ आर्मेनिया के वज़ारत दिफा ने ऐलान किया है कि आर्मेनिया की फ़िज़ाई हदूद के अंदर दो ड्रोन तैयारों को मार गिराया गया है। इराकी दारुल हुकूमत बगदाद में हफ्ते के सुबह शिया मलेशिया अल हशद अल शाबी के मुत्तहिद हामियों ने कुर्दिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी के दफ्तर को आग लगा दी है। इराकी मीडिया के मुताबिक मुश्तइल अफराद ने कुर्दिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा होशियार ज़िबारी के एक बयान पर रद्द-अमल का इज़हार करते हुए बगदाद के वस्त में वाक़े कुर्दिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी के ज़ैली दफ्तर पर धावा बोला, जो ज़िबारी के हालिया बयान के खिलाफ नारे लगा रहे थे। दूसरी तरफ मुत्तहिद अरकान पार्लियामेंट ने भी कुर्दिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी से मुतालबा किया है कि वो इस बयान पर माज़रत पेश करे। तुर्की में अपोजिशन रहनुमा और डेमोक्रेटिक पार्टी के सरबराह अली बाबाजान ने कहा है कि सदर रजब तैयब एर्दोगान अपने इक़्तिदार को तूल देने की खातिर क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात की तरफ जा सकते हैं। अली बाबा ने एक अखबारी बयान में बावर कराया है कि एर्दोगान की हुकूमत दो हज़ार तेईस के इंतखाबात तक खड़ी नहीं रह सकेगी। बाबाजान के मुताबिक जून 2018 से अब तक मुल्क को दरपेश इक़्तिसादी मसाइल जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी को कमज़ोर कर रहे हैं, ताहम मुआहिदों और इत्तेहादों के ज़रिए निज़ाम को जारी रखा जा सकता है। इसराइल ने आबादकारी के डेटा पर तनाज़े के बाद अक़वाम मुत्तहिदा के ह्यूमन राइट्स अमले का वीज़ा रोक दिया है, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक के दफ्तर के तर्जमान ने सूरत हाल को तशवीशनाक करार देते हुए कहा है, इसराइल वीज़े की दरख्वास्त से बाज़ाब्ता तौर पर इनकार नहीं कर रहा, मगर वीज़ों के इजरा और उनकी तजदीद के मामले पर जून से टाल मटोल जारी है।
वाज़ेह रहे अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स दफ्तर ने इसराइली आबादकारियों की सरगर्मी में मुलव्वस सौ से ज़ायद कंपनियों को बैनुल अक़वामी क़वानीन के तहत गैर कानूनी करार दिया था। न्यूजीलैंड के आम इंतखाबात में वज़ीर आज़म जेसिंडा आर्डर्न के बाएँ बाजू की लेबर पार्टी ने भारी अक्सरियत से कामयाबी हासिल कर ली है। इंतखाबी कमीशन ने कहा है कि लेबर पार्टी के पास उनचास फ़ीसद जबकि national पार्टी के पास सत्ताईस फ़ीसद वोट आए हैं। नए आदाद शुमार के बाद लेबर पार्टी वाज़ेह अक्सरियत के साथ हुकूमत बना सकेगी।
ये थे खलील वाडेला। इसी के साथ ही आज की न्यूज़ बुलेटिन का इख्तिताम होता है। अपनी मेज़बान हुमेरा Baloch को इजाज़त दीजिए और मज़ीद खबरों के लिए विजिट करते रहें हमारे website Zrumbesh dot com.